Hello friends, this is Sarbpreet Kaur and you are welcome to Sarb Motives. आज हम बात करेंगे parents और चिल्ड्रन relationship के बारे में, लेकिन उससे पहले I request you कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिए ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियोस बिना किसी इंटरप्शन के आती रहें और आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस देख सको और मैं आपकी उसमें हेल्प कर सकूं जो भी प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में आ रही हैं। और इस वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और देखने के बाद अगर आपको पसंद आए, एंड I am sure आपको पसंद आएगी, आप लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। सो, अब स्टार्ट करते हैं। हमारे आजकल के दौर में क्योंकि हमारी लाइफ इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो गई है पहले के कंपैरेटिव, पहले parents वर्किंग नहीं होते थे, आजकल parents वर्किंग हैं, फैमिली न्यूक्लियर हो गई है, बच्चों की स्टडी का प्रेशर है, पहले के ज़माने में इतना प्रेशर नहीं होता था parents के ऊपर। तो उस सारे खींचातानी के बीच parents और बच्चों के बीच में काफ़ी ज़्यादा तनाव रहता है या उनकी आपस में कहीं ना कहीं नहीं बनती है, उनका माइंडसेट अलग-अलग है। तो वहाँ पे मैं कुछ चीज़ें कहना चाहूँगी जहाँ पे कहीं ना कहीं parents के बिहाफ से या parents की साइड से थोड़ी सी जो प्रॉब्लम देखने में मिलती है वो कहीं ना कहीं बच्चों को इफ़ेक्ट करती है। तो उसमें सबसे पहले आता है parents का बिहेवियर। लाइक like, अगर मेरे मदर या मेरे फादर मेरे ग्रैंड parents के साथ, अपने बड़ों के साथ या आसी पड़ोसियों के साथ अच्छा बर्ताव नहीं कर रहे हैं, तो मैं भी उनसे वही सीख रही हूँ कि बड़ों के साथ अच्छा बिहेव नहीं करते हैं, कि बड़ों के साथ ऐसे ही टाइम पास जैसा कुछ भी बोल देना, कुछ भी कह देना, डिसरिस्पेक्ट कर देना कोई बड़ी बात नहीं होती। तो यही बच्चे सीखेंगे। अगर आप पेरेंट हैं और अपने बड़ों के साथ या अपने पार्टनर के साथ भी आपका बिहेवियर अच्छा नहीं है, आप उनकी डिसरिस्पेक्ट करते हैं, बच्चों के सामने उन पे चिल्लाते हैं, तो वो बच्चे सीखेंगे। और कल को अगर वही बच्चा आपको डिसरिस्पेक्ट कर रहा है, आपको उंगली करके बात करता है, आपको तू तड़ाक करके बात करता है, तो आप उस बच्चे को दोषी नहीं ठहरा सकते, क्योंकि उसने वही सीखा जो उसने देखा, जो आपने अपने parents के साथ किया, अपने पार्टनर के साथ किया, अपने से किसी बड़े के साथ किया, वो वही करेंगे जो आप कर रहे हो। तो प्लीज़ माइंड your behaviour. अगर कभी आपको अपने पार्टनर के साथ, अपने बड़ों के साथ कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट है, आपका गुस्सा हो सकता है आप ओवर एक्ट कर रहे हो या सच में आपका गुस्सा जायज़ है, तो ध्यान रखिए इस चीज़ को अपने बच्चों के सामने मत कीजिए। कभी भी अपने बच्चों के सामने लाउड, वायलेंट गुस्सा मत शो कीजिए। कुछ भी है अलग होके बात कीजिए, कन्वर्जेशन कीजिए, पर बच्चों को इस बच्चों के ऊपर इस चीज़ का असर मत आने दीजिए।
सेकंड बात आती है कि कभी भी कोई सिचुएशन आती है, कुछ भी अगर होता है तो आप उस पर कैसे रिएक्ट करते हो। मान लीजिए कि अगर आपका बच्चा पेंटिंग कर रहा था, उसने पेंट करते करते दीवारें गंदी कर दी हैं, या आपकी कोई अच्छी शर्ट है, आपके कोई अच्छे कपड़े हैं, बेडशीट गंदी कर दी, कुछ कर दिया, और आप एकदम से उस पर चिल्लाते हो आके, ये क्या कर दिया तुमने, ये ख़राब कर दिया, वो ख़राब कर दिया, तो वहाँ से भी उसने सीख लिया। उसने सीखा कि अपनी क्रिएटिविटी से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मटेरियल चीज़ें होती हैं, क्योंकि आपने वही प्रोजेक्ट किया उसके ऊपर। आपने आते ही जो रिएक्शन दिया, आपने उसकी क्रिएटिविटी को देख के ये नहीं कहा वाह कितना अच्छा किया, तुम तो बड़े अच्छे पेंटर हो या तुम तो बहुत अच्छा बनाते हो। आपने उसको प्रेज नहीं की, तारीफ नहीं की, आप उस पर चिल्लाए कि क्या ख़राब हो गया। आपका 200, 500, 1000, 1500 कितना भी महंगा कोई आर्टिकल ख़राब हो गया, कुछ भी ख़राब हो गया, क्या वो आपके बच्चे की स्किल से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है या आपके बच्चे की उस खुशी से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो उस समय उसको मिल रही थी जब वो क्रिएट कर रहा था, जब वो कुछ बना रहा था? ये भी हो सकता है कि आपका बच्चा कुछ टेलरिंग का काम कर रहा हो, कोई कटिंग कर दी, कुछ कर दिया, आपका कोई अच्छा कपड़ा काट दिया उसने, लेकिन आप उसकी क्रिएटिविटी की जगह जो चीज़ थोड़ी सी ख़राब हुई है आप उसके लिए चिल्लाते हो। तो वो वहाँ से सीखता है कि मटीरियलिज्म के लिए आपको ज़्यादा वैल्यू करनी है, मटीरियल चीज़ों को ज़्यादा वैल्यू करनी है, क्रिएटिविटी गई भाड़ में। So this is the second lesson जो आप अपने बच्चे को सिखा रहे हो, लेकिन आपको पता भी नहीं है कि आपने उसको ये चीज़ सिखाई है। कल को जब वो बड़ा होएगा, आप बुजुर्ग होगे, आपके साथ वो सेम करेगा, तब आप कहोगे कि बच्चे माँ बाप की केयर नहीं करते, ये टेक्नोलॉजी का प्रॉब्लम है, ये आजकल की जनरेशन ऐसी है, ये नहीं, उन्होंने वही सीखा जो आपने सिखाया। थर्ड चीज़ आती है कि आप में कौन-कौन सी वैल्यूज़ हैं, आप क्या-क्या चीज़, मतलब कितनी मॉरल वैल्यूज़ आप में हैं जो आप अपने बच्चों को दे सकते हो। जैसे कि मैंने फर्स्ट दो केस की, दो टॉपिक की बात करी कि आप डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो, आप प्यार नहीं कर रहे, आप उनकी क्रिएटिविटी की वैल्यू नहीं कर रहे। तो अगर ये आप फर्स्ट दो चीज़ें कर रहे हो तो आप में दो वैल्यूज़ तो है ही नहीं, ना तो आप में पेशेंस है, ना ही आपको क्रिएटिविटी देखनी आती है, ना ही आपके पास रिस्पेक्ट है। और अगर आप कहीं गलती में अपने बच्चे को मारते हो तो वहाँ पे ह्यूमैनिटी भी ख़त्म। तो आप अपनी पहले अपनी चेक लिस्ट पे टिक लगाइए कि आपके पास कौन-कौन सी वैल्यूज़ हैं।
अगर आप कई बार अपने पार्टनर से अपने बच्चों के सामने झूठ बोलते हो तो बच्चे वही सीखते हैं कि झूठ बोलना जायज़ है, इट्स ओके. कल को वो भी आपके साथ वही झूठ बोलेंगे। आप अपने पार्टनर की पॉकेट में से कुछ पैसे निकाल रहे हो अपने बच्चे के सामने, या बच्चे को कह रहे हो कि दस रुपये ले लो लेकिन चुप रहो। मैंने बहुत parents को देखा है। तो ये भी आप वैल्यूज़ ही दे रहे हो अपने बच्चे को। कहीं ना कहीं हम खराब कर रहे हैं अपने बच्चों को। बच्चों का दोष नहीं है सरासर, क्योंकि वो तो उन्होंने अभी सीखा क्या है, वो तो अभी लर्निंग स्टेज में है, उनको कुछ नहीं पता। हम कह देते हैं कि आजकल के बच्चे बहुत चुस्त हैं, बहुत तेज़ हैं, बहुत ख़राब हैं। नहीं, वो सिर्फ अच्छे लर्नर हैं। आप ये चीज़ सोचिए कि उन्होंने दो साल में, तीन साल की एज में या चार साल में, आपका, आपके आस पड़ोस इतने एज के बच्चे होंगे, आप उन पे ऑब्जर्वेशन लीजिए कि उन्होंने तीन साल में अपने आसपास के कितने लोगों से कितनी चीज़ें सीख ली। इमेजिन अगर वही लर्निंग उनको सही तरीके से दी जाए, सही चीज़ों में दी जाए, तो वो कितना सीख सकते हैं। तो प्लीज़ अपनी वैल्यूज़ पहले चेक कीजिए, आप उनको सिखा क्या रहे हो। आप में पेशेंस हैं तभी वो पेशेंस सीखेंगे। So this is the first part जो मैं अभी यहाँ पे एंड कर रही हूँ कि बच्चों के और parents के बीच में क्या relationship होता है या बच्चे parents से क्या सीखते हैं। So thank you, thank you very much. अगर आपने मेरी पूरी की पूरी video एंड तक सुनी है, प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और मुझे पक्का पता है कि ये video सारे parents के लिए वैल्यूएबल है, तो शेयर करना मत भूलिए। आपके लिंक में जितने भी parents हैं उन सब के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.